तो सारे नकते दिलता राम राम हेलो हाई सलाम सास्रेकाल वीडियो शुरू करने से पहले आज का सवाल दोस्तो कौन सी चार्जिंग टेकनलोजी जो है वो आपको सबसे अच्छी लगती है उपर आपको एक पोल मिल जाएगा ओप्शन है वावे का सूपर चार्ज का क्विक च चार्ज के लिजिए या वन प्लस का डैस चार्ज दोनों एक ही बात है उपर अपना पोल जो है वो जरूर दीजेगा दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ टॉपिक्स के बारे में जैसे की वूप चार्जिंग सपोर्ट करेगा रेड्मी नोट 7 प्रो जो है वो पूछे हैं तो दोस्तों आज किस वीडियो के लाइक का टार्गेट रखते हैं पंदरा सो का और अगर अभी तक आपने स्वेगन टेक को सब्सक्राइब ने किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथ इस बेल आइकन को दोबा देना ताकि आपको हमारे व वूप चार्जर रेड्मी नोट 7 प्रो में यूज हो सकता है क्या और यहां पर तीर्था पालकिया भी चीज़ पूछने है क्या रियल्मी के वूप चार्जर से रेड्मी नोट 7 प्रो चार्ज कर सकते हैं क्या और फास चार्जिंग होगी या नहीं होगी तो डेफिनेटली इसी बात है कि पहले मैं टेस्ट करकर आपको दिखा हुआ तीनों ही चार्जर से हम टेस्ट करेंगे रेड्मी नोट 7 प्रो को जो कन्वेंशल चार्जर आता है बोक्स के अंदर 5 वोल्ट 2 एंपियर का और जो क्विक चार्जर है यहां पर यह तीन तरह से काम करता है 9 वोल्ट त्र 10.2 A पर 5 वोल्ट 3 एंपियर पर और 12 वॉल्ट 1.2 एंपियर पर यह काम करता है और उसके लावब जो वूक्स चार्जर है फाइप वॉल्ट 4 एंपियर पर काम करता है तो तीनों ही चार्जर से हम एड्मी नोट 7 PRO चार्ज करेंगे हमारे पास वल्ट मींटर है जैसे ह कि आप देख सकते हैं यहाँ पर और यहाँ पर सब से पहले यहाँ पर लगा लेते हैं conventional charger और यह charger लगाने के बाद आपको output यहाँ पर देखने को मिल रही है वो 5.22W और 1.75 Ampere की मिल रही है कि देखने को देखने को मिल जाती है उसके बाद हम Qualcomm का Qiser 3 यूज करते हैं जी हाँ जैसे कि मैंने आपको बताया कि तीन तरीके से काम करता है तो यहाँ पर जो output आ रही है वो लगबग 5.8 into 2.5 ampere की आ रही है तो लगबग यह 14 से 14 watt की rapid charging आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है quick charger से अब यहाँ पर वूग charger टेस्ट करते हैं वूग charger से आपको जो output मिल रही है वो काफी कम देखने को मिल रही है 5.18 volt और 1.2 ampere की output आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है यहनि की conventional charger से भी थोड़ा कम मिल रही है तो दोस्तो वूग charger से चार्ज तो कर सकते हो बाई लेकिन जो charging speed है वो बहुत जादा कम देखने को मिलेगी उसका कारण में आपको एक चीज़ बता देता हूँ के वूग charging जो है टेकनलोजी जो है वो एक्चुरी software के साथ साथ hardware level पर भी काम करता है यहाँ पर जो आपको वूग charger दिया गया है उसके अंदर जो hardware है उसकी compatibility के लिए आपको फोन के अंदर भी hardware मिलता है वूग charging का जी हाँ यहाँ यहाँ पर आपको 5 layer protection भी मिलती है और जो वूग charging है वो काम करती है एक stable voltage rating पर और यहाँ पर जो current output है वो 4 ampere की होती है वो भी काफी stable रहती है जिबकि quick charge में आपको variation देखने को मिलती है शुरू में phone जल्दी charge होगा last में थोड़ा सा slow charge हो जाता है तो यहाँ पर इसी लिए काफी लोग पूछ रहे थे के भाई technical community पूछते हैं बाई swagant बाई मैंने देखा है Realme 3 Pro में जो super slow motion है वो बहुत बड़ी है लेकिन कोई भी YouTuber उसका resolution नहीं बता रहा है मैंने बहुत सर्च किया लेकिन अंसर नहीं मिला प्लीज अंसर दीजिए क्या उसका resolution कौन सा होगा 480p 960fps या फर 720p 960fps पर तो मैं आपको ब 960fps का super slow motion आपको देखने को मिल जाएगा I think आपका doubt जो है वो clear हो गया होगा उसके लाव दोस्तों heating के बारे में बहुत सारे question आये हैं और मैं आपको बताना चाहूंगा कि कोई YouTube पर बवाल मचा हुआ है heating को लेकर तो यहां पर कल मैंने एक video post किया था भाई उसमें मैंने Redmi Note 7 Pro और Realme 3 Pro का heating test किया था different temperature condition में और मैं आपको guarantee देता हूं वो वीडियो देखने के बाद आपके मन में heating से related कोई भी question नहीं रहेगा इन दोनों स्मार्टफोन के बारे में तो link आपको description में मिल जाएगा cards मैं आपको link मैं देदूँगा तो वो वीडियो ज़रूर उसके बाद संजेब पूछते हैं भाई is there a screen touch issue in Realme 3 Pro please help bro भाई कोई भी screen touch issue नहीं है या Realme 3 Pro में tension मतलोग चीज़ की यहां पर rv98 पूछते हैं भाई Realme 3 Pro में पीछे की साइड में scratches बहुत जाता होते हैं क्या अगर आप बिना cover के use करोगे तो scratches आपको definitely देखने को मिलेंगे क्योंकि polycarbonate बना है और polycarbonate पे scratches जो हैं वो बहुत जल्दी आते हैं तो यहां पर मैं आपको advise यही करूँगा कि आप यहां पीछे की तरफ जो है अगर आप cover use नहीं करना चाहते हैं तो कोई skin apply कर सकते हैं या फिर आप यह charger बार बार क्यों है राज या फिर आप जो है वहां पर case cover जो है वो definitely use कीजेगा तो यहां पर spider gamer पूछते हैं वाई अंकल जी इस बाहर प्लीज मेरा question पी कर ले Realme 3 Pro में Fortnite का lag होती है भाई थोड़ा वो ता lag देखने को मिलता है क्योंकि 4GB की game है और medium settings पर आप खेलते हैं तो लेकिन कोई आप playable है काफी अच्छे तरीके से खेल पाएंगे Realme 3 Pro का battery क्या game खेलते हैं समय भी थोड़ा सा अभी गरम होता है भाई हर phone का gaming करते हुए हलका सा गरम सभी phones का होता है और POCO F2 के launch होने की expectation कब है तो Redmi Pro 2 शायद POCO F2 बनकर इंडिया में आ जाए मैं के last में या जून में यह आ सकता है यहाँ पर unknown पुछते हैं कोई YouTuber unboxing की time पर phone के speaker का volume output quality कैसा है नहीं बताता है अभी recently launch हुए phone है Realme 3 Pro and Note 7 दोनों में किसी का speaker loud है तो यहाँ पर Realme 3 का speaker थेलका सा loud है और जो Redmi Note 7 है उसकी quality काफी अच्छी है लेकिन 19-20 का फरक है बाकि मैं अपने unboxing में हमेशा sound quality हमेशा दिखाता हूँ अगर आप उनको ध्यान से देखते हैं यहाँ पर शेक उजेफ़ पूसते हैं Galaxy A50, Redmi Note 7 Pro, Realme 3 Pro में से कौन सा best होगा तो Galaxy A50 लेना चाहिए आप बताई यह कौन सा best है तो अगर आपकी priority gaming है बाइट तो यहाँ पर आप जा सकते है Redmi Note 7 Pro के साथ और Realme 3 Pro दोनों में से किसी के भी साथ अगर आप movies वगरे ज़्यादा watch करना पसंद करते हैं तो आप Super AMOLED डिस्प्ले यानि की A50 के साथ जा सकते हैं तो दोस्तो आपको कोई भी question हो यार इन phones के बारे में या किसी भी चीज़ के बारे में नीचे comment section में लिस्कते हैं अगले QNM में उसको जो है include करने की पूरी कोशिश करूँगा तो अमीद करता हूँ दोस्तो आपको वीडियो अच्छा लगा थोड़ा सभी अच्छा लगा या हिल्फू लगा तो इस वीडियो को लाइक और शेर कर दीजिए चैनल को subscribe करना मत भूलना मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में अपना क्याल रखिए अपने परिवार क्याल रखिए धन्यवाद जेहिंद